हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोगों का मशीन भी बहुत गर्म हो रहा है, टेम्परेचर हाई हो रहा है, तो इसके पीछे क्या क्या है और मशीन गर्म होने की क्या क्या वजह हो सकती, आपको इस वीडियो के अंदर पता चलने वाला है। तो आप है ना भाई इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि मशीन गर्म क्यों हो जाता है, ठंडी के मौसम में भी मशीन मशीन की टेम्परेचर क्यों बढ़ जाता है, तो इसके पीछे के क्या कारण है, क्यों गर्म होते हैं, क्या क्या कारण होते हैं कि मशीन टेम्परेचर गर्म टेम्परेचर बढ़ जाता है, गर्म हो जाता है मशीन। इसके पीछे का पूरा जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर पता चलने वाला है। तो वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करना, बगल वाला घंटी है उसे भी ऑन करना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तुरंत आपको पता चलेगा। चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ कि मशीन गर्म क्यों हो जाता है, टेम्परेचर हाई क्यों बढ़ जाता है, इसके बारे में पहले बता देता हूँ कि मैं पहले आप लोगों को पुराने मशीन का ही बताऊँगा और नए मशीन के बारे में बताऊँगा कि पुराना मशीन बार बार गर्म क्यों हो जाता है, बार बार क्यों बंद पड़ जाता है, इसके बारे में बताता हूँ और नए मशीन में ही बता देता हूँ। दोनों के दोनों मशीन के बारे में बताऊँगा कि टेम्परेचर बढ़ने से कैसे रोक सकते हैं, कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। आपको सबसे पहले क्यों टेम्परेचर बढ़ जाता है, क्यों बढ़ जाता है कि सबसे पहले इंजन गर्म हो जाता है। अभी क्या है, अभी फ़िलहाल अभी गर्मी का सीज़न है, गर्मी में अभी बहुत मशीन गर्म हो जाता है, दिन भर काम करता है तो पूरा गर्म हो जाता है। तो सबसे पहले आपको कुछ फॉलो करना चाहिए। अभी ठंड गर्मी के सीज़न में तो मशीन गर्म होगा ही होगा, इंजन भी कन्फर्मली इंजन तो गर्म हो ही गई होगा। तो आपको क्या करना चाहिए कि उसको गर्म नहीं होना चाहिए था, टेम्परेचर बढ़ जाए तो फिर भी उसको नीचे कैसे लाएंगे, तो टेम्परेचर कम कैसे करें। तो आपको इस तरीका बता देता हूँ कि सबसे पहले आपको सुबह सुबह अगर आप पुराना मशीन है आपका, तो पुराना मशीन है तो आपको एक काम कर दीजिए कि अगर सुबह आपको तो अगर आपका मशीन कूलेंट पे चल रहा है या पानी पे चल रहा है, आपका रेडी वाटर में पानी से पानी डाल के चला रहे हो या कूलेंट डाल के चला रहे हो, अगर पानी डाल के चला रहे हो पुराना मशीन में तो पानी डाल के ही चलाना पड़ता है। तो सबसे पहले बता दूँ कि बार बार गर्मियों के सीज़न में आपको बार बार पानी डालना पड़ता है। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर पुराना मशीन है तो बार बार पानी डालने की ज़रूरत पड़ जाएगी। तो आपको पहले बता देता हूँ कि सुबह सुबह अभी रेडी वाटर में पानी डाल दो, ठंडा ठंडा पानी डाल दो, फुल भर दो और पूरा आगे का जो रेडी वाटर है, कूलर है, उसको पानी मार दो, वैसा अच्छे से ठंडा करके ना सुबह सुबह निकल जाओ काम को। दिन भर बारह एक बजे तक कम काम करोगे तो उसके बाद में मशीन पूरा गर्म हो जाए। तो आपको क्या करेगा, पुराना मशीन है ना तो उसको पानी मार दिया ना भाई तो पूरा गर्म हो जाएगा, दस ग्यारह एक बजे तक पूरा मशीन गर्म हो जाएगा। तो आपको क्या करना है कि अभी टेम्परेचर बढ़ रहा है तो टेम्परेचर अब तो बढ़ जाएगा बढ़ेगा ही, थोड़ा थोड़ा बढ़ते रहेगा। तो आपको क्या करना है कि अगर टेम्परेचर कम है या बढ़ गया तो भी आपको क्या करना है कि एक जहाँ पे हरियाली होता है, जहाँ पे झाड़ पौधे होते हैं, बड़े बड़े पेड़ होता है ना, उसके नीचे खड़ा करने का, वहाँ पे पूरा छाया रहता है ना, बहुत ठंडा रहता है। तो क्या होगा अगर उसके नीचे खड़ा कर दिया ना भाई तो क्या होगा, तो इंजन थोड़ा ठंडा हो जाएगा। पीछे वाला जो पूरा कैबिन अगर उधर धूप में खड़ा रहे तो कोई दिक्कत नहीं हो, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। पूरा इंजन आगे का जो बोनट होता है ना, पूरा आगे का जो साइड वाला है ना, पूरा इंजन साइड से ना, वो है ना छाया के नीचे खड़ा करिए, ताकि है ना वो थोड़ा दिन मशीन खड़ा रहेगा ना भाई, ठंडा हो जाएगा। अगर आपका मशीन है ना भाई बार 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 गर्म हो रहा है, फिर भी अगर बिना धूप में भी फिर आपका मशीन गर्म हो रहा है, बार बार गर्म हो रहा है ना भाई, इसके पीछे का बहुत सारे कारण होते हैं कि आपको बता देता हूँ, स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। पहला मशीन गर्म होने के कारण आपको कुछ बता देता हूँ कि सबसे पहले गर्म होने का तरीका आपको बता देता हूँ कि पहले सबसे पहले आपको बता दूँ कि अगर आगे रेडियो वाटर में पानी ख़त्म हो गया तो फिर भी टेम्परेचर बढ़ जाएगा। और एक और बात कि अगर वाटर का आगे जो जाली होता है ना, अगर वो जाम हो जाए, उसमें तो बुरा बुरा हवा जाने के लिए रास्ता होता है, तो उसमें अगर जाम हो गया, उसमें कचरा होता है वो ना पूरा अगर जाम कर दिया ना, उसको हवा बाहर से हवा अगर अंदर नहीं जा रही है तो तो भी अगर जाम हो गया ना भाई, पानी होने के बावजूद भी अगर हवा अगर अंदर नहीं जा रही है, फैन की तरफ नहीं पहुंच रहा ना भाई, फिर भी गर्म होने का चांसेस बढ़ जाता है। दो तरीका आपको बता दिया गर्म होने का। और तीसरा तरीका है कि एयर एयर क्लीनर फिल्टर और एयर क्लीनर इसको दो दिन में या डेली अगर साफ़ करते ना तो भी अच्छा रहेगा। अगर इसमें साफ़ नहीं करते, अगर दो दिन में अगर धूप में काम कर रहे हो, मिट्टी उड़ता है, अगर मशीन में पूरा मिट्टी पूरा खींच लेता है ना, अरे एयर क्लीनर सब पूरा खींच लेता है अंदर, तो इसकी वजह से अगर पूरा भर भर जाएगा, जाम हो जाएगा ना एयर क्लीनर, तो उसको साफ़ कर दीजिए। अगर वो साफ़ नहीं करेंगे ना फिर भी टेम्परेचर बढ़ जाएगा। और एक और तरीका आपको बता दूँ क्यों गर्म हो जाता है कि अगर आप लोग है ना भाई गर्मी में अगर मशीन बार बार फुल रेस्ट में चला रहे हो, बहुत ही रफ खींच रहे हो, बहुत ही जोर से अगर लोडर काम कर रहे हो, लोडर चला रहे हो ना, आगे का लोडर का लेवलिंग का काम कर रहे हो ना भाई, तो भी आपका मशीन गर्म होएगा ही होगा। तो आपको बता दूँ अगर गर्म हो रहा है बार बार तो आपको ना अगर लेवलिंग का काम कर रहे हो तो आपके ना भाई आराम से चलाइए, अगर थोड़ा थोड़ा रुका रुका कर थोड़ा अगर एक्सीलेटर में चलाइए। मैंने बताया कि पंद्रह सौ या साढ़े पंद्रह सौ या उससे कम अगर एक्सीलेटर में चलाओगे ना भाई तो ज़्यादा मशीन हीट नहीं होगा, टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। तो इसलिए बता रहा हूँ कि कम एक्सीलेटर में चलाइए। अभी धूप का टाइमिंग है, धूप में अगर आपको गर्मी से मशीन को ही बचाने का, अगर हम लोग गर्मी में हम हम खुद को कैसे बचाते हैं कि हम लोग छाया के नीचे जाके बैठ जाते हैं, तो इससे उससे भी आपको मशीन को भी झाड़ के पौधे के जो बड़ा पेड़ होता है ना उसके नीचे खड़ा करेंगे ना भाई, थोड़ा थोड़ा देर दिन भी थोड़ा टाइम भी अगर मशीन खड़ा रह गया, आधा घंटे भी रुको अगर तुम लोग, तो वहाँ पे नीचे अगर छाया के नीचे खड़ा कर देना भाई, थोड़ा ठंडा तो हो जाएगा ना इंजन। थोड़ा तो इंजन ठंडा हो गया ना भाई तो आप तो आराम से गर्म नहीं होगा ना। अगर पुराने मशीन में बार बार बता दूँ कि उसमें बहुत गर्म होता है, टेम्परेचर बार बार बढ़ जाता है, तो उसमें पानी डालने का चांसेस बहुत, पानी डालने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो पानी डालो उसमें, ठंडा पानी डालो और अच्छा पानी डालो। और उसमें एक और साथ बता दूँ कि पुराना मशीन में अभी के टाइम में कूलेंट मिक्स करके डालो, पुराने मशीन में कूलेंट डाल के, मतलब कूलेंट में पानी मिक्स करके कूलेंट मिक्स करके डालो, क्योंकि पानी कूलेंट जल्दी ख़त्म नहीं होगा। तो पुराने मशीन में अगर अभी गर्मी के सीज़न में ज़्यादा कूलेंट यूज़ करो, कूलेंट यूज़ करने से रेडी वाटर में पानी जल्दी ख़त्म नहीं होगा। इसके बता रहा हूँ कि अभी गर्मी के टाइम में आपको है ना मशीन को बचाना चाहिए, क्योंकि अगर वो गर्मी में बहुत बार बार गर्म हो जाता है गर्म हो जाता है अगर temperature high बढ़ गया, पुराने मशीन में तो हाई हो, अगर टेम्परेचर फुल बढ़ गया तो ऑटोमेटिक बंद पड़ जाएगा और वो चालू भी नहीं होगा। ऐसा सिस्टम बना दिया है कंपनी वाले ने कि अगर मशीन पूरा गर्म हो जाता तो पूरा बंद पड़ जाता है, बंद हो जाता है, स्टार्ट नहीं होगा, क्योंकि वो गर्म हो जाता है ना, वो चालू नहीं करने के लिए बोलेगा ये। इसलिए आपको बता रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इसको ठंडा करने की कोशिश करो, मतलब ये सब फॉलो करो, मैंने जो स्टेप बताया ना इसको स्टेप फॉलो करो। गर्मी में आप ना, अभी गर्मी का टाइम चल रहा है, अगर खाने के लिए खड़े खड़े कर दिया ना मशीन, तो आप ना कुछ पेड़ होता है उसके छावले के नीचे एकदम छाया रहती है, जहाँ छाया रहता है तो उसके नीचे घुसा दो। ठंडे में जहाँ पे हरियाली होगी वहाँ पे मशीन खड़ा दो, वहाँ पे क्या होगा कि मशीन थोड़ा इंजन ठंडा हो जाएगा। और एक और बात की है ना भाई, बार बार पानी चेक करो। आपको बता दो कि तो अगर आपका मशीन में बार बार पानी डालने की ज़रूरत पड़ जाए तो आपको बता दूं कि सुबह में पानी डाल देना भाई, दोपहर में पानी डालने का तरीका बता देता हूं कि काफ़ी हेल्पर भाई लोगों को समझ में नहीं आता। अगर वो रेडी वाटर का अगर कैप खोल दिया आप गर्म मशीन में, अगर रेडी वाटर का कैप जरा खोल दिया ना भाई, तो अंदर से पानी भाप फेंकेगा ऐसा, तो मुंह पे गिरने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आपको बता दूं कि वहाँ पे क्या करने का, पानी कब डालने का बता दो। अगर आप खाने के लिए खड़ा कर दिया मशीन, अभी एक बजे खाना खाना करने के लिए अगर छुट्टी कर दिया आपने, तो वहाँ पे मशीन खड़ा कर देना भाई। एक बजे तक खाना तो पूरा खा लो, खाना पीना खा लो एक बजे तक, दो बजे तक। अगर दो बजे तक जब काम काम चालू करना होता है ना, मशीन स्टार्ट करना होता है ना, तब आप पानी डाल के रेडी वाटर में पानी डाल के चालू करें, क्योंकि रेट उसमें ठंडा हो जाएगा ना, रेडी वाटर जब ठंडा हो गया ना तब डाल सकते हैं। रेडी वाटर का कैप कभी भी मशीन चालू में पूरा गर्म होने के बाद, अगर मशीन पूरा गर्म हो जाए, टेम्परेचर बहुत ही गर्म हो गया ना भाई, तो कभी भी कैप भूल कर भी मत खोल खोलिए, क्योंकि अगर खोल दिया ना भाई तो पानी उड़ने का चांसेस बढ़ जाएगा, आपका हाथ जल भी सकता है। उसमें वार्निंग के लिए वहाँ पे भी एक स्टिकर लगाया हुआ, वहाँ पे स्टिकर भी लगा होगा अगर रेड वाटर के सामने। आपको पूरा समझ में आ गया ना कि क्या करना है, कि आपको पूरा समझ तो आ गया ना कि मैं जितना बताया पूरा मशीन गर्म होने का चांसेस, मतलब क्यों गर्म होता है, टेम्परेचर क्यों बढ़ जाता है, सभी तरीका आपको बता दिया। और एक बात बता दूं कि अगर आप पूरा रेस में चलाते हो तभी भी एक लीटर टेम्परेचर बढ़ जाता है। कई कारण होते हैं टेम्परेचर बढ़ने का, आपको बता दूं कि अगर बताते बताते वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसलिए बता नहीं पा रहा हूँ। अगर कभी आगे टाइम हो तो बता दूंगा। इंजन गर्म होने का कई कारण होते हैं, इंजन ऑयल ख़राब भी हो जाता है, इंजन ऑयल ख़राब होने के बाद होने से भी आपका मशीन गर्म हो जाता है। कई कारण है, उसके पीछे बहुत रीज़न होता है गर्म होने का, टेम्परेचर बढ़ने का। तो जितना मैंने बताया, अगर अगर मशीन गर्म हो जाए तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि टेम्परेचर में अगर रेडिएटर में पानी है क्या नहीं चेक करो। और उसके बाद में आपको बता दो कि आगे रेडिएटर का जाली का आगे का जो पूरा कूलर के सामने जो जाली होता है अगर वो जाम है क्या नहीं, उसमें मिट्टी भरा है क्या नहीं, वो भी चेक करो। एयर क्लीनर फिल्टर भी चेक करो, उसको मिट्टी साफ़ करो, ये भी साफ़ करते रहो। और एक और बात की पानी डालते रहो, कूलेंट डाल रहे हो या पानी डाल रहे हो उसमें पानी चेक करते रहो। दो टाइम ज़रूर चेक करो। अगर पुराना मशीन है तो दो टाइम ज़रूर पानी डालिए। और एक और बात की पुराना मशीन नया मशीन है तो नया मशीन में तो कूलेंट डाल दिया तो पूरा दिन भर चलेगा, सुबह डाल दो शाम तक पूरा शाम तक बराबर चलेगा। अगर आप गर्मी में अगर लेवलिंग का काम कर रहे हो तो आपको संभाल के रहना चाहिए, एकदम जहाँ पे छाया रहेगा वहाँ पे खड़ा करो, आपको पूरा समझ में आएगा ना। बहुत इसके पीछे बहुत है ना, बहुत बड़ा, आपको बताते बताते पूरा वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो आप फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि अभी गर्मी का सीज़न है तो सभी को पता होना चाहिए। काफ़ी लोगों को ऑपरेटर लोगों को भूल कर देते हैं, क्योंकि वो आ, काम की वजह से अगर या गलती से अगर भूल भी जाए तो इस वीडियो को देखिए अब समझ में आ जाए कि गर्मी में अभी जितना हम जो धूप से डरते हैं ना, धूप से हम लोग छुपाते छुपते हैं ना, उतना मशीन को भी छुपाए, क्योंकि अगर मशीन temperature high हो गया तो आप भी कंफ्यूज में हो जाएगा कि भाई मशीन गर्म क्यों हो गया, टेम्परेचर क्यों बढ़ गया, मशीन खड़ा क्यों हो गया। और काफ़ी काफ़ी नए नए ऑपरेटर को मैंने देखा है कि टेम्परेचर बढ़ने के बावजूद भी मशीन ऐसे ही चलाते हैं। तो इसके बारे में आपको बता दूं कि इसके पीछे बहुत बड़ा घोड़ा लग जाएगा मशीन को, क्योंकि वो गैस मारने लग जाएगा, पूरा इंजन नीचे से गैस गैस होता है ना भाई, नीचे से गैस मारने लगेगा, पूरा इंजन गर्म होने के बाद पूरा गैस मारेगा और ऑयल जलने लगेगा, पूरा ऑयल ख़राब होने लगेगा, इंजन पूरा जाम भी हो सकता है, इंजन बंद भी पड़ सकता है, इंजन लॉक भी हो सकता है। इसके पीछे बहुत पीछे बहुत ही ये हो जाएगा, पूरा नुकसान हो सकता है इसके पीछे हो सकता है। इसलिए बता रहा हूँ कि कभी भी टेम्परेचर बढ़ने मत दो, आपको समझ में आएगा ना भाई। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि सभी को पता चल सके। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को मुझसे बात करना चाहते हो, अगर आप लोग मुझसे कांटेक्ट में कुछ वीडियो बनवाना चाहते हो, कुछ बात करना चाहते हो, मेरे कॉन्टैक्ट नंबर चान पाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में TikTok, Vigo video, Facebook, Instagram सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में, सोशल मीडिया का लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, सभी भी जाके फॉलो करो। मुझे वहाँ पे मैं सभी पे मैं ऑनलाइन रहता हूँ, ताकि मैं सभी को वहाँ पे कभी भी मैसेज करो। इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, टिकटॉक पर भी मैसेज कर सकते हो, या we go video पर मैसेज करते हो, फेसबुक पे मैसेज कर सकते हो, या यूट्यूब पे मैसेज कर सकते हो। कभी भी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बात कर सकते हो। मैं फिलहाल ऑनलाइन आपको बात करने की कोशिश करूँगा। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो।